Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे assessment worksheet number 11 for class ninth, विषय हिंदी है। और ये वर्कशीट आपके लिए थर्टीएथ ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है प्यारे बच्चों, उसमें हमें गद्यांश दिया गया है और जिसको पढ़कर हमें पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सो वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए आज की वर्कशीट में क्या दिया गया है। आज की जो वर्कशीट है बच्चों, इसमें जो गद्यांश दिया गया है वो जो सालिम अली हैं, जो कि प्रकृति प्रेमी है, बर्ड वॉचर हैं, ठीक है, जो पक्षियों को अपने प्राकृतिक रूप में देखना चाहते हैं, प्रकृति की केयर करते हैं, उनको जो है उनके बारे में दिया गया है। और उनकी मृत्यु हो गई है और सारी जीवन जो है उन्होंने पक्षियों की देखभाल की, पक्षियों की जो प्रकृति है उसकी देखभाल की है। क्लियर। सो अब उनकी मृत्यु हो गई है तो उसके विषय में लेखक क्या कहते हैं, सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ अग्रसर है। कि यानी जो वो सालिम अली हैं वो सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार होकर जा रहे हैं और यानी सारी उम्र जो है उन्होंने जो पक्षियों के लिए किया है, ठीक है, तो वो क्या है, एक बहुत ही बड़े आप कह सकते हो बर्ड वॉचर हैं और वो मौत की खामोश वादी की तरफ जा रहे हैं, यानी उनकी मृत्यु हो गई है। कोई रोक टोक सके कहाँ संभव है, तो मौत के बाद कोई रोक टोक नहीं सकता। इस हुजूम के आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली और जो हुजूम जा रहा है उसके आगे सालिम अली हैं, अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए। लेकिन यह सफ़र पिछले तमाम सफ़रों से भिन्न है, ठीक है। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है। तो यहाँ पर लेखक कहते हैं कि जो ये भीड़ भाड़ और तनाव भरी ज़िंदगी है उससे सालिम अली का ये आखिरी पलायन है, आखिरी जो है ये विस्थापन है। पलायन का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जाना, तो ये आखिरी पलायन है। क्लियर। सारी उम्र जो है उन्होंने पक्षियों के पीछे पलायन किया है, लेकिन अब ये उनका आखिरी पलायन है। अब तो वो उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं जो जिंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो, ठीक है, यानी अब वो मौत की गोद में बस गए हैं, उनको अब कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटना आना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। यानी अब वो उनकी मृत्यु हो चुकी है तो उनको अब कोई भी जिंदा नहीं कर सकता, ठीक है, कोई भी उनको जिसमें हरारत यानी कोई भी उनके दिल की धड़कन को वापस नहीं ला सकता। मुझे नहीं लगता कोई सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं, यह उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगल और पहाड़, झरना आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं, आदमी की नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। तो सालिम अली क्या कहते हैं कि हमें प्रकृति को, पक्षियों को उन्हीं जो है प्रकृति की नज़र से ही देखना चाहिए, उन्हें आदमी की नज़र से नहीं देखना चाहिए। यानी हमें प्रकृति के साथ उसके प्राकृतिक जो सौंदर्य है, प्राकृतिक जो एक आप कह सकते हो कि छवि है, उसी के, उसी को अपनाकर उसी में घुल मिल कर उसको देखना चाहिए। भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता फूटता महसूस कर सकता है, ठीक है। तो ये जो है गद्यांश दिया गया था। अब आपको इसके ऊपर आधारित जो है कुछ प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है। तो टोटल टेन जो है क्वेश्चन है जिनके आंसर हम करेंगे। पहला प्रश्न है, मौत शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो मौत का पर्यायवाची क्या होगा बच्चों? मृत्यु होगा। दूसरा है, सपना शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा? तो सपना शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा? स्वप्न होगा, ठीक है। स्वप्न जो है वो तत्सम शब्द हो जाएगा। आदमी शब्द का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो आदमी का समान अर्थ जो है क्या होता है? मनुष्य होगा। नंबर फोर है, पिछला शब्द का विलोम क्या होगा? तो पिछले का विलोम जो है अगला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अंतहीन शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय क्या होंगे? तो अंतहीन शब्द में मूल शब्द जो है वो अंत हो जाएगा और हीन जो है वो प्रत्यय हो जाएगा। प्रत्यय क्या होते हैं? प्रत्यय होते हैं जो पूंछ की तरह किसी भी मूल शब्द में पीछे लगकर उसके अर्थ को बदल देते हैं, उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। तो अंत और हीन, तो अंत जो है मूल शब्द है और हीन जो है प्रत्यय है। खूबसूरत शब्द में उपसर्ग और मूल शब्द अलग-अलग होंगे। तो देखिए उपसर्ग जो है इसमें क्या हो जाएगा? खूब हो जाएगा और मूल शब्द इसमें सूरत हो जाएगा। उपसर्ग क्या होते हैं? जो मूछ की तरह आगे लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं ये पूंछ की तरह पीछे लगते हैं, ठीक है। और जो, जो मूल शब्द है उसके अर्थ को बदल देते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, गद्यांश के अनुसार सुनहरे परिंदों के पंख कैसे हैं? आपने किन पक्षियों को देखा है? तो गद्यांश के अनुसार सुनहरे परिंदों के पंख बेहद खूबसूरत हैं। मैंने तोता, मैना, कोयल, उल्लू, बाज, चील, गोरैया आदि कई पक्षियों को देखा है, ठीक है। तो ये आप लिख देंगे। नेक्स्ट देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ दिया गया है, गद्यांश के अनुसार सालिम अली का कौन सा पलायन था? पलायन से आप क्या समझते हो? तो जो गद्यांश है उसके अनुसार सालिम अली का यह अंतिम पलायन था, यानी मृत्यु जो है वो किसी भी व्यक्ति का अंतिम पलायन होता है और सालिम अली भी आज उसी आखिरी पलायन की ओर जा रहे थे एक हुजूम के साथ। पलायन का क्या अर्थ होता है? पलायन का अर्थ होता है एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होना अथवा जाना, ये जो है पलायन का अर्थ होगा।
नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है, गद्यांश के अनुसार लेखक किसकी तरह प्रकृति में विलीन हो रहा है, विलीन होने का क्या अर्थ है? तो सालिम अली उस पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे थे जो विलीन हो रहे थे, ठीक है, हो रहे थे जो मौत के बाद प्रकृति की गोद में जा बसा हो। विलीन होने का अर्थ होता है मिल जाना अथवा हिस्सा होना, ठीक है, यानी उसी के अंदर मिल जाना, विलीन हो जाना, शामिल हो जाना, वो जो है विलीन का अर्थ होता है। तो सालिम अली उसी, उस पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे थे जो मौत के बाद प्रकृति की गोद में जा बसा हो। नेक्स्ट देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन है, गद्यांश के अनुसार वर्षों पूर्व सालिम अली ने पक्षियों के बारे में क्या कहा था? तो सालिम अली ने वर्षों पूर्व पक्षियों के बारे में कहा था, पक्षियों के बारे में कहा कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखते हैं, जो कि उनकी क्या है, सबसे बड़ी भूल है। हमें प्रकृति को प्रकृति की नज़र से ही देखना चाहिए, ठीक है। तो उन, उनके अनुसार क्या था कि जो पक्षी हैं उनको प्रकृति की नज़र से देखना चाहिए, प्रकृति को प्रकृति की नज़र से देखना चाहिए। हमें पक्षियों को या प्रकृति को मनुष्य की नज़र से नहीं देखना चाहिए, ठीक है। यानी हमें भी प्रकृति के अंदर शामिल होकर प्रकृति की चीज़ों में उसका एक तरह से आप कह सकते हो उसकी संवेदना को, उसकी जो खूबसूरती है उसको महसूस करना चाहिए। सो ये थी बच्चों आपकी आज की हिंदी की assessment worksheet. I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। Take care students, bye bye, have a nice day.